कश्मीर के बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की 130वीं बटालियन में हेड कांस्टेबल लोनी के विनोद कुमार का दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। शनिवार शाम को उनका पार्थिव शरीर लोनी स्थित घर पर पहुंचा, जहां से guard of honour guard of honour के बाद उनका अंतिम संस्कार किया गया। इस दौरान पुलिस व प्रशासनिक अधिकारी समेत भारी संख्या में लोग मौजूद रहे। मूल रूप से जिला शामली के जंघेड़ी गांव के विनोद कुमार बीएसएफ की 130वीं बटालियन में हेड कांस्टेबल के पद पर थे। सन 1990 में उनकी भर्ती हुई थी। इन दिनों उनकी तैनाती उधमपुर के एसटीसी ट्रेनिंग सेंटर में थी। करीब 10 वर्षों से वह परिवार सहित लोनी बॉर्डर थाने की अंबेडकर कॉलोनी में रह रहे थे। उनके बड़े बेटे अरविंद ने बताया कि शुक्रवार दोपहर उनके पास Udhampur BSF camp BSF camp से फोन सीओ का कॉल आया कि उनके पिता की दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। पोस्टमार्टम के बाद शनिवार शाम करीब चार बजकर तीस मिनट पर उनका शरीर जहाज से दिल्ली एयरपोर्ट लाया गया, जहां से फिर लोनी स्थित घर पर लाया गया, जहां से शव को दिल्ली के श्मशान घाट पर ले जाया गया। इस दौरान एसडीएम लोनी, सहायक पुलिस आयुक्त लोनी समेत भारी संख्या में लोग जुटे। विनोद के तीन बेटे हैं।